बीजेपी का नया प्लान, शुरू करेगी गढ़ वापसी अभियान। भूपेश बघेल ने साधा निशाना। सीएम बोले, बीजेपी का काम दंगा फैलाना। धर्मांतरण को लेकर छत्तीसगढ़ में सियासत जोर पर है, लेकिन इन सब के बीच जशपुर में बीजेपी गढ़ वापसी अभियान शुरू करने जा रही है। इस अभियान को आगामी विधानसभा चुनाव से जोड़कर तो देखा ही जा रहा है। साथ ही बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव भी खुद ये कह रहे हैं कि पार्टी की जीत के लिए वो योजना बनाकर काम कर रहे हैं। तो सवाल यही, क्या गढ़ वापसी अभियान बीजेपी की जीत के ब्लूप्रिंट का ही हिस्सा है? खैर, बीजेपी तो जशपुर को अपना गढ़ बता रही है।
छत्तीसगढ़ के सभी विधानसभा क्षेत्रों में पार्टी की जीत के लिए योजना बनाकर काम कर रहे हैं और जशपुर हमेशा से भारतीय जनता पार्टी का गढ़ रहा है, वो गढ़ वापसी का भी काम होगा।
इधर बीजेपी के गढ़ वापसी अभियान पर सीएम भूपेश ने तीखा हमला बोला है। उन्होंने आरोप लगाया कि बीजेपी के पास और कुछ काम नहीं है, बीजेपी के लोग दंगा फैलाने का काम कर रहे हैं। सत्ता में वापसी के लिए बीजेपी के लोग छटपटा रहे हैं।
इनके पास कुछ है ही नहीं, धर्मांतरण, सांप्रदायिकता, दंगा फैलाना। तो आज वो छटपटा रहे हैं कि आखिर छत्तीसगढ़ में हम जो उनके पांव उखड़ गए हैं, कैसे यहाँ फिर से पैर पसारे।
जाहिर है कि जशपुर आदिवासी बहुल क्षेत्र है, जहां लगातार धर्मांतरण के मामले सामने आ रहे थे, जिस पर बीजेपी ने विधानसभा में भी सवाल उठाया। हालांकि अब बीजेपी घर वापसी अभियान शुरू कर अपनी जीत की राह को आसान बनाने में जुटी है। हालांकि कांग्रेस की रणनीति के आगे बीजेपी का अभियान कहां तक सफल हो पाएगा, ये चुनाव के नतीजे ही बताएंगे। Bureau report, Bansal news.
नमस्कार, मैं हूं मनोज सैनी और आप देख रहे हैं छत्तीसगढ़ आज का मुद्दा, गढ़ पर सियासी रण। विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी जशपुर में गढ़ वापसी अभियान शुरू करेगी। जाहिर है कि गढ़ वापसी के जरिए बीजेपी सत्ता में वापसी की कोशिश कर रही है, लेकिन सीएम भूपेश ने कांग्रेस के अभियान पर तंज कसते हुए आरोप लगाया कि वो दंगा फैलाने का काम करती है, जिस पर अब सियासत भी जमकर हो रही है। लेकिन ये वही छत्तीसगढ़ है जहां धर्मांतरण का मुद्दा इस समय गरमाया हुआ है और धर्मांतरण को लेकर आपको याद होगा कि पहले से भी ये काम चलता रहा, पहले जूदेव साहब घर वापसी अभियान चलाते रहे, लेकिन बात जशपुर की हो रही है जो भारतीय जनता पार्टी का लगातार गढ़ बना हुआ है। लेकिन जशपुर के गढ़ से क्या बाकी गढ़ों में वापसी हो जाएगी, समझते हैं। आज मेरे साथ तीन मेहमान जुड़े हैं। धनंजय सिंह ठाकुर जी है, धनंजय सिंह ठाकुर जी है, प्रवक्ता है कांग्रेस के। धनंजय जी आपका बहुत स्वागत है। सुशांत सक्सेना जी है, प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी के, आपका भी बहुत स्वागत है। और राम अवतार तिवारी जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार। तिवारी साहब आपका भी बहुत स्वागत है। तिवारी जी, सबसे पहले मैं आपसे ही समझना चाहूंगा, भारतीय जनता पार्टी 2018 में जब चुनाव हुए तो सत्ता से दूर हो गई, लेकिन उसके बाद कांग्रेस ने जिस तरह से वहां बढ़त ली या भूपेश बघेल ने जिस तरह से अपने पैर जमाए, अब 2023 सामने, जाहिर है कई तरह के प्रयास किए जाएंगे, करना भी चाहिए, उनका अपना काम है। लेकिन क्या जो घर वापसी की बात कर रहे हैं जशपुर से, ये इतना आसान हो पाएगा?
ये पूर्व सांसद दिलीप सिंह जूदेव का ये कार्यक्रम रहा है घर वापसी। तो उनका व्यक्तित्व, उनकी कार्यप्रणाली और उनकी सोच जो है वो इस तरह थी और बड़े व्यक्तित्व के थे। उसके बाद, उनके निधन के बाद भाजपा लगातार प्रयास कर रही है, उनका परिवार प्रयास कर रहा है कि वो अभियान चले और वो गति बनी रहे, परंतु जूदेव जी का व्यक्तित्व, उनकी कार्यप्रणाली, उनके सामने कोई ऐसा विकल्प अभी तक नहीं मिल पाया है।
जी। हम्म, हम्म।
जूदेव परिवार को नहीं मिल पाया, आरएसएस को नहीं मिल पाया, भाजपा को नहीं मिल पाया। तो भाजपा ये गहन मंथन में है कि उस इलाके में फिर से इससे पार्टी का स्थिति मजबूत हो, एक नेतृत्व उभर कर आए और जो उनका मूल एजेंडा है हिंदुत्व, वो बना रहे उस इलाके में, उसी के कारण आधार बना है। तो ये मंथन कर रहे हैं। तो आगामी चुनाव में एक रणनीति का हिस्सा हो सकता है कि उन चार विधानसभा क्षेत्र जो आते हैं, जूदेव के प्रभाव क्षेत्र में आते थे, जशपुर के इलाके हैं, वहां अभी पूरा कांग्रेस का कब्जा है।
जी।
तो इस कब्जे को कैसे ढहाया जाए, तो उसमें अलग-अलग मुद्दे हैं। उन मुद्दे में उस इलाके में ये मुद्दा हर समय प्रभावशाली रहा है।
जी।
तो अभी भाजपा क्षेत्रवार, विधानसभावार और अलग-अलग मैदानी इलाके में अलग, आदिवासी इलाके में अलग, अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग रणनीति बनाकर अपनी स्थिति मजबूत करने, फिर से सत्ता में आना, आने के लिए एक मुद्दे उछाल रही है, लोगों के पास जा रही है, तो वही एक हिस्सा है।
हम्म, हम्म। जी।
परंतु इसमें सफलता पर संदेह है। वो संदेह इसलिए कि उस विशाल व्यक्तित्व के आदमी जो शुरू से चला रहे थे तो वैसा किसी का नकल कर सकते हैं, तो नकल के लिए वैसा अकल चाहिए, वैसी सोच चाहिए और वैसा काम चाहिए।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म।
तो सिंह संघ जो परिवार है उस समय सक्रिय है वहां पर, क्योंकि वास्तविक में वह धर्मांतरण हो रहे हैं उस इलाके में और बड़े पैमाने पर हो रहे हैं, उनकी जनसंख्या बढ़ रही है, ये चिंताजनक बात है।
हम्म हम्म।
तो इस चिंताजनक बात को कहीं ना कहीं तरीके से उठाकर भाजपा अपने आप को स्थिति मजबूत करने का प्रयास कर रही है। अब दूसरी तरफ कांग्रेस है, कांग्रेस इस तरफ अभी मजबूत हुई है अलग-अलग कारणों से, अलग नेतृत्व के सक्रियता से, मुद्दों से, विधायकों के सक्रियता से, अलग-अलग तरीके से हुई है।
जी सुस जी जी। हम्म हम्म।
तो एक लड़ाई जैसे जैसे चुनाव पास आएंगे वैसे वैसे अपने पार्टी के मुद्दे, स्थानीय मुद्दे और समसामयिक विषयों को लेकर कांग्रेस और भाजपा के बीच ये स्थितियां चुनाव तक बनी रहेगी, ताकि कैसे जीता जा सकता है।
बिल्कुल। जी।
तो ये जीतने का मूल मंत्र एक तरह सा है ये।
जी, लेकिन मूल मंत्र कामयाब कैसे होगा ये बड़ी बात है। सुशांत जी, आपसे ही समझना चाहूंगा। सुशांत शुक्ला जी मेरे साथ है, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता। ये तो आपने तय कर लिया, आपका प्लान भी बना लिया कि हमें वहां पहुंचना है और जो गढ़ आपका रहा करता था वो कांग्रेस का गढ़ बनाने जा रही कांग्रेस भी ये मेहनत कर रही है कि जो कांग्रेस के कब्जे में आ गया है वो बरकरार रहे, उसका गढ़ बन जाए। और जिन दिलीप सिंह जूदेव साहब की बात कर रहे थे तो उनका एक अलग कद था और कद के साथ उनका काम भी हमने देखा है कि लगातार लोगों से वो मिलते थे, लोगों के साथ सीधा उनका संबंध था। हालांकि परिवार ने या आप लोगों ने भी इस बात को बढ़ाया, लेकिन कैसे हो पाएगा ये, कैसा, क्या प्लान क्या है आपका?
देखिए, आज मैं सामाजिक जीवन के राजनीतिक कार्यकर्ता के रूप में अगर कहीं कार्य कर, कर रहा हूँ, उसके प्रशिक्षण के पीछे अगर किसी एक नेता का हाथ है तो मेरे नेता स्वर्गीय कुमार दिलीप सिंह जूदेव जी का।
जी। हम्म हम्म।
कुमार साहब ने एक बहुत अच्छी वैकल्पिक व्यवस्था समसामयिक विषयों के साथ सेवा के नाम पर राष्ट्रांतरण की जो व्यवस्था मिशनरी द्वारा दी गई पूर्ववर्ती सरकार सरकारों के संरक्षण में, उसके विरुद्ध उन्होंने एक अभियान चलाया, ऑपरेशन घर वापसी, जिसके माध्यम से पूजा पद्धति बदलकर मतांतरित हुए ऐसे हजारों लाखों लोगों को वापस हिंदू धना सनातन धर्म में वापसी की व्यवस्था सुनिश्चित हुई। परंतु कालांतर में देखने को क्या मिला कि कांग्रेस के एक वरिष्ठ नेता थे रविशंकर जी शुक्ल, जिनके माध्यम से उन्नीस सौ सड़सठ में एक नियोगी कमीशन का धर्मांतरण के विरुद्ध गठन किया गया, जिसके परिपालन की व्यवस्था समय समय पर होती आई।
हम्म।
छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में जब जब कांग्रेस की सरकार आई तब तब धर्मांतरण के मामले आखिर क्यों बढ़ते हैं? ऐसा क्या मामला है कि मिशनरी से प्यार है आज कांग्रेस की सरकार को?
हम्म।
अभी एक उदाहरण आपको सामने देना चाहता हूं कि अभी उन्नीस दो हज़ार अठारह के बाद से अचानक चर्चों में मंदिरों के नाम का उपयोग करना चालू किया इन्होंने।
हम्म।
ये एक बहुत बड़ा विषय छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में है कि सेवा के नाम पर सात समुंदर पार की शैतानी शक्तियों द्वारा जो राष्ट्रांतरण की व्यवस्था बनाई जा रही है, जिसके विरुद्ध हम हैं।
हम्म नहीं, लेकिन आप इसके विरुद्ध है, पर क्या उस तरह से काम कर पा रहे हैं जैसा दिलीप सिंह जूदेव का आपने भी जिक्र किया, हमने भी उनको देखा समझा है और उस दौर का एक अलग, लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं है, उस समय आपकी सरकार भी रही है उस दौर में जब वो काम किया करते थे। एक दौर ऐसा भी रहा जब सरकारें आपकी नहीं थी, लेकिन दिलीप सिंह जूदेव अपने तरह से काम करते रहे। अब आपके पास क्या है जो लोग विश्वास करें?
देखिए, जब विचार व्यक्ति, जब व्यक्ति, जब व्यक्ति रहता है तो उसका व्यक्तित्व काम करता है, और जब व्यक्ति दुनिया में नहीं होते, दिवंगत होते हैं, तो उनके विचार काम करते हैं।
जी जी
हम उनके विचारों को लेकर जनमानस के मध्य जा रहे हैं और मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले समय में हम उसी तेजी, उसी धार के साथ वापस धर्मांतरण के खिलाफ खड़े हो पाएंगे, ऐसी हमारी मान्यता है।
जी धनंजय जी, धर्मांतरण को लेकर हमेशा आप पर आरोप लगते रहे, आपकी सरकार पर आरोप लगते रहे हैं कि मिशनरियों के साथ आप सीधे तौर पर जुड़े हुए हैं, लेकिन ये एक ऐसा अभियान है, यदि भारतीय जनता पार्टी इसकी सफलता तक पहुंचती है जैसा उनका दावा है, तो फिर आगे चलकर बड़ी चुनौती आपके सामने हो जाएगी। जशपुर बीजेपी का गढ़ था, आजकल आप वहां आपकी सरकार है, आपके लोग वहां चुनाव जीत कर आए, 2018 की हम बात करें, लेकिन कहीं ना कहीं बीजेपी ये चाहती है, चाहे धर्मांतरण का मुद्दा हो या बाकी अन्य ऐसे मुद्दे हों, धान खरीदी का मुद्दा, ये सब ऐसे मुद्दे हैं जिनसे जोड़कर फिर एक बार वापसी की राह तक रही।
देखिए मनोज जी, असल मायने में यह है कि छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी के पास ना तो मुद्दा है, ना तो नेता है, ना तो नेतृत्व करता है।
हम्म
मुद्दों के दिवालियापन के बुरे दौर से छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी गुजर रही है, क्योंकि 2023 के इलेक्शन है, स्वाभाविक से बात है भारतीय जनता पार्टी भी एक राजनीतिक दल है, लेकिन वो 2023 के इलेक्शन में जब जनता के बीच जाएगी तो क्या एजेंडा लेके जाएगी? क्योंकि पूर्व में जिनके 15 साल सरकार रही है, जिन्होंने प्रदेश की जनता से के वादे को पूरा करने में कहीं ना कहीं असफल और नकारा साबित हुई है। 8 साल से केंद्र में इनकी सरकार है जो पूरी तरीका से देश की जनता के अपेक्षाओं पर उतरने में नाकाम हुई है और वादा जो इन्होंने किया था उस वादे को जुमला बताकर जनता को उपहास उड़ाने का भाजपा नेता करते हैं।
लौटता हूं, सुन लीजिए सुशांत जी, आ रहा हूं आपके पास, आपसे लेता हूं आपका जवाब। हम्म।
ऐसे में भाजपा, चूंकि उसकी एक आदत है झूठ बोलकर राजनीति करना, धर्म से धर्म को उड़ाकर राजनीति करना, सांप्रदायिकता फैलाकर राजनीति करना, वैमनस्यता फैलाकर राजनीति करना, जहां ये चीजें हैं। अगर आज अरुण साव जी कह रहे हैं कि घर वापसी अभियान चलाएंगे, स्वागत योग्य बात है, निश्चित तौर पर घर वापसी होनी चाहिए। पर अरुण साव जी को तो यह भी बताना चाहिए ना कि आखिर वो रमन सरकार के पंद्रह साल के दौरान घर क्यों छोड़े, जिनको भारतीय जनता पार्टी आज घर वापसी कराना चाहती है। पंद्रह साल के रमन सरकार कर उन्हीं को स्वर्गीय दिलीप सिंह जुदेव जी, उनको मैं नमन करना चाहता हूं, वो दिलीप सिंह जुदेव जी घर वापसी अभियान चलाते थे। तो समझ में आता है ना, जब पंद्रह साल तक सत्ता में भारतीय जनता पार्टी थी तो आज रिकॉर्ड आप देखेंगे अधिकांश पांचवीं अनुसूचित क्षेत्र के गांव जहां बूढ़ा देव की पूजा होती है, जहां प्रकृति की पूजा होती थी, वहां कई ऐसे गांव हैं जहां 90 से 90 प्रतिशत आबादी अपना धर्म परिवर्तन कर ली है। उन स्थानों में चर्च का निर्माण हुआ है। तो इसके लिए पहले माफी मांगे भारतीय जनता पार्टी कि रमन सरकार के दौरान लोग घर छोड़ने मजबूर हुए, आज उसको भाजपा वापस लाना चाहती है।
मतलब मतलब आपका आपका ऐसा, आपका आप नहीं नहीं आपका ऐसा कहना है कि आप
तो समझ में आता है कि भारतीय जनता पार्टी के पास मुद्दा नहीं है, इसलिए जनता के जो मूल समस्याएं हैं उससे ध्यान भटकाने के लिए इससे अच्छा सहज रास्ता कुछ नहीं हो सकता।
नहीं आप आप ये आप ये मान रहे हैं कि जिन गांवों का आप ज़िक्र कर रहे हैं वहाँ आप ये
क्योंकि मोदी सरकार भी है केंद्र में, जिसके महंगाई से देश और प्रदेश की जनता पीड़ित है। जो चार सौ दस रुपए का सिलेंडर कांग्रेस सरकार में मिलता था, आज बारह सौ में लेने में जनता मजबूर है।
जी।
पेट्रोल डीजल में जो मनमोहन सिंह की सरकार तीन रुपये अड़तालीस पैसा और नौ रुपये टैक्स लेती थी, आज मोदी सरकार उन्नीस सौ पंद्रह रुपये ले रही है। स्वाभाविक बात है, रोजगार एक बड़ी समस्या है, जनता का इच्छाओं को पूरा नहीं कर पाए हैं, तो इनके पास मुद्दा क्या बचता है?
धनंजय जी धनंजय जी धनंजय जी धनंजय जी धनंजय, लेकिन ये आप मान रहे हैं कि जिन गांवों का ज़िक्र कर रहे हैं वहाँ नब्बे फ़ीसदी मिशनरी हो गए, वहाँ पर चर्च बन गए, आप मान रहे हैं इस बात?
निश्चित तौर पर हम तो स्वीकार करें, कई बार मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने इस बात को कही है कि हम तो सार्वजनिक कर देंगे कि पंद्रह साल में इस प्रदेश में कितने चर्चों का निर्माण हुआ है, हम तो संख्या बताने को तैयार हैं।
हम्म।
तो जिम्मेदार कौन हुआ?
और ये रमन सिंह के ये आप
रमन सरकार, आरएसएस की सरकार हुई ना।
मतलब इन्होंने करा दिया, आपका मतलब तो सीधा ये हो गया कि रमन सिंह के शासन का।
निश्चित तौर पर पंद्रह साल के शासनकाल के दौरान आरएसएस भाजपा सरकार के संरक्षण में यहाँ पे घर छोड़कर लोग गए हैं, और आज भाजपा अगर घर में वापसी की बात करती थी, इसके लिए तो उनकी सरकार जिम्मेदार थी।
जी जवाब दीजिए सुशांत जी।
देखिए, धनंजय जी मेरे वरिष्ठ साथी हैं, कांग्रेस के प्रवक्ता हैं, परंतु अपने सरकार की स्तुति वंदना करते करते वो एक बात को भूल गए कि उन्होंने कहा कि भाजपा के पास मुद्दे नहीं है। आज वर्तमान में छत्तीसगढ़ अराजकता, धोखाधड़ी, विश्वासघात, भ्रष्टाचार को समर्पित यह सरकार आज छत्तीसगढ़ को आर्थिक आपातकाल की तरफ ले गई, ये सबसे बड़ा मुद्दा है।
हम्म।
अलोकप्रिय अलोकतांत्रिक तरीके से संवैधानिक ढांचे का संतुलन खो दिया है, ये एक मुद्दा है। तबादला उद्योग आज इनकी सरकार में गृह उद्योग के दर्जे की ओर है, यह एक मुद्दा है। युवा पच्चीस सौ रुपए बेरोजगारी भत्ता के लिए ठगा जा रहा है, एक ये मुद्दा है। थाने नीलामी पर अराजकता को सरकारी संरक्षण है, यह एक मुद्दा है। नशे के व्यापार को सरकारी संरक्षण है, ये एक मुद्दा है। और मुद्दों की अपार श्रृंखला है भाई साहब, आपको बताना चाहता हूं, परंतु आपको ये बताना चाहता हूं जिस डिबेट पर आप काबे कायम है वो मिशनरी देश की व्यवस्था में कांग्रेस के द्वारा लाई गई है।
आज इनके परिवार, जिस एक वंशी परिवार की चरण वंदना की विचारधारा पर आधारित कांग्रेस के नेता जिस धर्मावलंबी व्यवस्था के तहत आते हैं, वो मिशनरी व्यवस्था और गांधी और गांधी और तथाकथित गांधी के छद्म नाम पर आधारित मिशनरी की पूजा पद्धति पर आधारित, ऐसे इनके राष्ट्रीय नेताओं पर आधारित है।
सुशांत जी, लेकिन उनका सीधा आरोप है, उनका सुशांत जी उनका उनका सीधा नहीं जी करिए।
मैं जी, मैं आप मेरा प्रश्न सुन लीजिए, मैं इनसे प्रश्न कर रहा हूं आपके माध्यम से। ये मैं इनके जो नेता हैं माननीय राहुल गांधी जी, जो तथाकथित तौर पर दत्तात्रेय गोत्र करके चुनाव के समय जनेऊ पहन के आते हैं, उनकी वर्तमान वे पूजा पद्धति क्या है आज राष्ट्रीय चैनल पर बताए ना हमें, क्या है उनकी पूजा पद्धति?
हम्म नहीं, लेकिन वो वो एक बड़ा वो बड़ा आरोप भी लगा रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि नब्बे फीसदी मिशनरियों का काम जो हुआ है वो रमन सिंह सरकार में हुआ है।
मनोज जी, मनोज जी,
वो कह रहे हैं हमारे पास उसके आंकड़े हैं।
भाई आप, मैं आपसे बोलना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी संवैधानिक दायरों में रहकर सभी धर्मों को समान अनुपात से उनके काम को करने के लिए प्रोत्साहित करती रही है, परंतु धर्मांतरण जो सेवा के नाम पर राष्ट्रांतरण की व्यवस्था हर समय समय पर कांग्रेस के द्वारा प्रायोजित की जाती है या उनको संरक्षण दिया जाता है, इस पर वो बोले ना।
जी जी जी। हम्म। जी जी बताइए बताइए धनंजय जी, जवाब दे दीजिए।
आज 2018 के बाद से मन चर्चों के नाम
ठीक है मनोज
उनके
मंदिरों में उल्लेखित हो
जी।
सवाल का जवाब भी दे दीजिए और जी
गया। मैं आज आपको चुनौती देता हूं कि आइए बिलासपुर, पांच ऐसे नाम दिखाऊंगा जो चर्च मंदिरों के रूप में दिख रहे हैं, जिनके सार्वजनिक तौर पर सनातनी मंदिर, फलाना मंदिर, ढेकाना मंदिर और पूजा पद्धति ईसाइयों की। मैं पूछना चाहता हूं कि छत्तीसगढ़ में धारा पांच के तहत धर्मांतरण करने वाले की सूची आज जारी कीजिए ना।
जी बोलिए धनंजय जी, फिर मैं चलता हूं तिवारी साहब के पास, उनसे समझूंगा मैं।
अट्ठा आपने चुनौती दी, पंद्रह वर्षों में हमारे संरक्षण में चर्च बने हैं, मैं चुनौती देता हूं आपके माध्यम से।
ये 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 एक नया मसला है, ये इस तरह का मसला है कि मिशनरी में मंदिर। जी जी
देखिए, भाजपा के प्रवक्ता ने भी क्या कहा, फलाना मंदिर और ढेकाना मंदिर, मतलब मंदिर भी इनके लिए फलाना और ढेकाना हो चुका है।
हम्म।
सुन लेना भाई, सुन लेना, सुन, शांति शांति, cool down cool down cool down cool down.
अरे मंदिर मिशनरी के चर्च जो बन रहे हैं, मिशनरी के जो चर्च हैं उनको मंदिर के रूप में प्रदर्शित किया जा रहा है और हिंदू धर्मावलंबियों को आकर्षित करके पूजा पद्धति बदलने की व्यवस्था बनाई गई है।
मतलब मंदिर भी इनके लिए फलाना और ढेकाना हो चुका है। मैंने कहा ना, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने ईमानदारी के साथ इस प्रदेश की जनता के बीच में कहा है कि रमन सरकार में जो चर्च बने, जो नब्बे से, ये देखिए इनका तकलीफ शुरू हो जाए, शांत कराइए इनको भाई, ऐसे डिबेट थोड़ी होगा, ऐसा डिबेट नहीं होगा ना, ये चिल्लम चिल्ली करेंगे ना, ये डिबेट नहीं होता है,
बोलिए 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 ना, नहीं आप ही बोल रहे हैं। नहीं धनंजय जी आप बोलिए, आप ही बोल रहे हैं, बोलिए ना, आप अपनी बात कीजिए,
है ना, ये जिस प्रकार से बात कर रहे हैं।
आप बात कीजिए।
तो जो भाजपा के प्रवक्ता मंदिर को फलाना और ठिकाना बोले, वो क्या हिंदुओं के धर्म के बारे में बात करेंगे? ये बात कर रहे थे राहुल गांधी जी का गोत्र क्या है? अरे आपका गोत्र मैं टीवी में नहीं पूछ रहा हूं, आप होते कौन है किसी गोत्र पूछने वाला? और आपके अमित शाह जी डोंगरगढ़ आए थे माता बमलेश्वरी के मंदिर में, जब पंडित जी ने उनके ऊपर टीका लगाया ना, पूरा प्रदेश ने देखा किस प्रकार से टीका को उन्हें तत्काल मिटाने का काम किया है।
क्यों नहीं पूछ सकता मैं? मेरे अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार है और छद्म लोगों से मुझे पूछने का पूरा अधिकार है। आप मेरे को रोक नहीं सकते। धनंजय जी, आप बताइए ना, आपके राष्ट्रीय नेताओं का पूजा पद्धति और धर्म क्या है, आज चैनल पर बताइए।
आप हमें मत बताइए ना, हम आपसे हिंदू होने का प्रमाण पत्र मांग रहे हैं ना हमको आपको ठेकेदार मान रहे हैं। तीसरी बात, मैंने कहा ना, हम पूरी ईमानदारी के साथ कह रहे हैं, पंद्रह साल के रमन भाजपा शासन काल के दौरान इनके ही नेता थे दिलीप सिंह जुदेव जी, जिन्होंने अपने मूछे को दांव पे लगाया था रमन सिंह की सरकार बनाने के लिए।
और मेरी खुली चुनौती है कि गांधी परिवार के संरक्षण में देश में धर्मांतरण का कुचक्र चलता रहा है और अभी भी चल रहा है। जिसके आप नुमाइंदे हैं, जिसके प्रतिनिधित्व है, आपके नुमाइंदे आपके संरक्षण में धर्मांतरण की व्यवस्था चल रही है।
उस दिलीप सिंह जुदेव जी के मूछ की रक्षा भारतीय जनता पार्टी और एसएससी नहीं कर पाई।
आप क्या बात करेंगे? आप बताइए ना, राहुल गांधी जी की जाति क्या है, धर्म क्या है, पूजा पद्धति क्या है, आज इस चैनल पर बताइए मुझे।
और पंद्रह साल इस प्रदेश में जितने चर्च बने, जितने धर्मांतरण हुए, उसके लिए पूरे तरीका जिम्मेदार कोई है तो
आप बताइए राहुल गांधी जी,
जी
रमन भाजपा की सरकार।
सोनिया गांधी जी, प्रियंका गांधी जी की पूजा पद्धति और धर्म क्या है, इस चैनल पर बताइए।
की है। अभी कह रहे थे विदेशी ताकत आ रहे हैं, तो देश में तो आठ साल से नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री है, क्यों नहीं रोकते विदेशी ताकतों को?
और मैं चुनौती देता हूं कि गांधी परिवार के संरक्षण में देश में मिशनरी काम करती है और धर्मांतरण का कुचक्र रचती है।
क्यों विदेशी ताकतों को देश में प्रवेश करने दिया जा रहा है? आपकी नाकामी, आपकी विफलताएं पूरा देश देख रहा है। हिंदुओं को भरमाने का प्रयास जो लगातार भाजपा कर रही थी ना, जय श्री राम के नाम से आप चंदा मांगते
जी मैं तिवारी जी समझता हूँ। चलिए मैं लौट लौटता हूँ।
जवाब तो दे नहीं पा रहे भाई साहब, आप बात कर रहे हैं बड़ी बड़ी, बताइए ना राहुल गांधी की पूजा पद्धति क्या है, धर्म क्या है, जाति क्या है,
हैं और सरकार बनने के बाद नरेंद्र मोदी की सरकार हिंदुओं पर टैक्स लेती है, हिंदुओं का रोजगार छीनती है, हिंदुओं को महंगाई के मोर्चे
नहीं नहीं
बताइए।
दबाती है।
जवाब तो दोनों को देना पड़ेगा।
ये पूरा देश और
देश की संवैधानिक
वो आप पर आरोप लगा
प्रदेश देख रहा है।
व्यवस्था में इसका जवाब देना पड़ेगा
रहे हैं, आप उन पर आरोप लगा रहे हैं।
2023
तिवारी जी समझ
आपको,
में आपका मुद्दा नहीं है।
लेता हूँ, राम अवतार तिवारी जी।
क्या रमन सिंह के सरकार में
चलिए मैं तिवारी तिवारी जी
आपको जवाब देना
जो धर्मांतरण
तिवारी जी
होगा।
परिवर्तन हुए उसके लिए
तिवारी जी।
देश की संवैधानिक व्यवस्था में आपको जवाबदेही तय करनी पड़ेगी।
क्या देश में नरेंद्र मोदी जी माफी मांगेंगे? क्या जेपी नड्डा जी माफी मांगेंगे?
आप क्या बात कर रहे हैं धनंजय जी,
बगल राज्य है, शिवराज सिंह
सर
आप क्या बात कर रहे हैं,
सरकार है, वहां धर्मांतरण की
मैं लौट रहा हूँ। आप आ,
आप बताइए ना।
घटनाएं हो रही है, कौन इसके जिम्मेदार है?
आ, दोनों मेहमान रुकिए। आपके साथ वरिष्ठ पत्रकार भी है सर,
हमारे मुख्यमंत्री थे रविशंकर शुक्ला जी,
धनंजय जी, तिल
वरिष्ठ पत्रकार
जिन्होंने धर्मांतरण के
मिलाने से काम नहीं
भी है, तिवारी
खिलाफ एक मजबूत कानून
चलेगा, जवाब दीजिए।
जी भी बैठे हैं,
बनाया, उसका
राष्ट्रीय चैनल पर बैठे हैं आप।
उनसे तो मुझे पूछ लेने दीजिए।
पालन भी शिवराज सिंह की सरकार नहीं कर
आज बताइए
वो बता देंगे ना आप दोनों की
पाई, पंद्रह साल तक रमन सिंह की
तथाकथित दत्तात्रेय
बात, आप दोनों की
सरकार नहीं कर पाई।
गोत्र
बातों में कितना दम है वो
इस
वाले फर्जी जने
तिवारी जी बता देंगे।
मुद्दे पर बात करते हैं।
फर्जी
तीसरा
आपकी ओछी
व्यक्ति जो जनेऊ कुर्ते के ऊपर
हमारे
मानसिकता, गंदी
चढ़ाते हैं और
पास है ना एक विश्लेषक व्यक्ति बैठे
मानसिकता और
पूजा पद्धति में
हुए हैं, वो बता देंगे,
हिंसापूर्ण मानसिकता को प्रदेश की जनता
नमाज के स्टाइल में पूजा
वो बता देंगे।
देख रही है।
करते हैं, आज उनकी जाति
सर सुन लीजिए,
आपके पास मुद्दा नहीं है।
बताइए आप।
आप दोनों लोग सुन लीजिए।
अगर आप धर्मांतरण के खिलाफ हैं तो सबसे पहले आपको माफी मांगना पड़ेगा इस प्रदेश से कि रमन सरकार, आरएसएस की सरकार में इस प्रदेश में चर्च का निर्माण हुआ है, इस प्रदेश में धर्मांतरण हुआ है और इसके साक्षी स्वयं दिलीप सिंह जूदेव जी थे जो घर वापसी अभियान चलाते थे।
राम तिवारी जी, तिवारी, धनंजय जी, मैं लौट रहा हूं, मैं लौट तिवारी जी की एक प्रतिक्रिया ले लेता हूं। तिवारी जी जी मैं लौट रहा हूं, लौट रहा हूं धनंजय तिवारी साहब। जूदेव साहब की बात पहले भी हो रही थी, लेकिन एक ये नई बात है कि मिशनरी में मंदिर दिखाई दे रहे हैं और जब अंदर मंदिर में पहुंचते तो वहां मिशनरी दिखाई देता। ये क्या है? ये क्या ये माना जाए कि एक अलग तरह की रणनीति के साथ वहां पे बढ़ रहे धर्मांतरण को लेकर दोनों ही तरफ, एक वो घर वापसी का मसला है, एक तरफ जो मंदिर है उसमें मिशनरी दिखाई दे रहे हैं।
देखिए, जो मिशनरी हैं, जो धर्मांतरण करा रहे हैं, वो अभी जो जिस जाति का जो साहू हैं या वो कुर्मी हैं, वर्मा हैं या अनुसूचित जाति की जो जाति है, उनको जाति मत बदलो बोल रहे हैं, ये बात तो सही है।
हम्म हम्म
मंदिर रूपा बना रहे हैं, ये तो मैंने नहीं देखा है उनको।
जी
अब पहले क्या है, सरनेम बदलवाते थे, वो अब सरनेम नहीं बदलवा रहे हैं, पहली बात।
हम्म हम्म
दूसरी बात, ये दोनों उत्तर दे पाए। आज ही एक राहुल गांधी का वो आया है इंटरव्यू, उसमें राहुल गांधी ने कहा है कि मैं जब सोता हूं तो बाजू में घड़ी, पर्स, मोबाइल और भगवान शिव और बौद्ध रहते हैं, ये उन्होंने कहा है। तीसरी बात कि भाजपा का जो प्रमुख विषय है, प्री विषय, वो तो हिंदुत्व धर्मांतरण है ही है।
बिल्कुल।
उसी दिशा में जो उनके मुद्दे हैं, जो उनके कार्य प्रणाली, उनके सोच है, धीरे धीरे जो है वो अपने मुद्दे पर कांग्रेस को लाते जा रहे हैं। तो कांग्रेस को इससे फायदा है। क्या भाजपा के बनाए हुए पीच में कांग्रेस जा रही है?
और ये इस तरह के बीच में इस तरह के मुद्दों से भाजपा को फायदा ही होता है अपेक्षाकृत कांग्रेस के।
जब जब धर्म आएगा तो बीजेपी को फायदा होगा।
हिंदू हिंदू धर्मांतरण जो ऐसे मुद्दे हैं,
जी जी।
देखिए, मैं चैनल पर आपके एक चैनल पर एक फोटो आपको आकर्षित करता हूं।
ऐसे मुद्दे हैं जिस पर एकाधिकार भाजपा का है।
मैं मैं
ये बिलासपुर के मिशन हॉस्पिटल के अंदर चलने वाले एक चर्च की फोटो है, जिस पर इन्होंने बोर्ड लगा रखा है सनातनी मंदिर।
हम्म
ये चैनल पर आपके दिखाना चाहता हूं मैं।
जी, ये सनातनी मंदिर।
और ये चर्च है बिलासपुर का, ये सनातनी मंदिर स्पष्ट तौर पर दिख रहा है। अब मैं आपके माध्यम से चुनौती देता हूं मेरे साथी धनंजय सिंह जी को कि क्यों जांच नहीं कराते ये दो हज़ार 2018 के बाद 2018 के बाद ये स्थापित हुआ जी।
मैं सर जवाब ले रहा हूं, तिवारी साहब की बात पूरी हो जाने दीजिए, फिर मैं सुशांत जी, सुशांत जी वरिष्ठ पत्रकार, उनकी बात पूरी हो जाने दीजिए।
सरकारी संरक्षण में एक सरकारी जमीन में चलने
मैं मैं लौट रहा हूं,
मनोज जी मैं
वाले अस्पताल के
मैं लौट रहा हूं, आपकी बात का
जवाब दूंगा,
अंदर
जवाब ले लूंगा मैं। तिवारी
मनोज
एक चर्च की
जी से समय लेने
जी मैं जवाब दूंगा,
व्यवस्था सुनिश्चित की गई है।
दीजिए मुझे। तिवारी जी, तिवारी जी, तिवारी जी, मैं लौट तत्काल लौट रहा हूं।
मनोज जी मैं जवाब देता हूं इन झूठे लोगों का।
धनंजय जी एक मिनट का टाइम दीजिए। तिवारी जी, धनंजय जी एक मिनट, तिवारी जी का पूरी, तिवारी जी की पूरी मैं तत्काल आपके पास आ रहा हूं, तिवारी जी की बात पूरी हो जाने दीजिए मुझे समय।
मनोज जी मैं झूठे लोगों का जवाब दे रहा हूं, मनोज जी इन झूठे लोगों का जवाब दे रहा हूं मैं।
जी जी
देखिए, धर्मांतरण जो हो रहा है उसके लिए केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों को इसके लिए सख्त कानून बनाया जाना चाहिए।
हम्म।
वो उस दिशा में अगर काम करें पार्टियां दोनों दोनों पार्टियां अगर एक राय हो जाए, अभी तो एक राय है कि धर्मांतरण नहीं होना चाहिए, तो इसके लिए जो कानून की खामियां हैं जिसका फायदा ले रहे हैं जो अनुसूचित जाति के लोग, जनजाति के जो पिछड़ा वर्ग, जो भी ईसाई बनते हैं या मुसलमान बन रहे हैं, उनको अपनी जातियों का फायदा मिल रहा है। तो जो धर्मांतरण करेगा उनको जातियों का फायदा नहीं मिलेगा, आरक्षण का फायदा नहीं मिलेगा।
लेकिन तिवारी जी क्या सिर्फ, तिवारी जी क्या सिर्फ इन, लेकिन तिवारी जी क्या,
ये इस मुद्दे पर लड़ाई लड़ना चाहिए और विचार विमर्श होना चाहिए इस मुद्दे पर।
लेकिन तिवारी जी क्या सिर्फ इन मुद्दों से ही वापसी हो जाएगी? क्या इन मुद्दों से ही सरकार की वापसी हो जाएगी जिस तरह भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ रही या कांग्रेस उस पर काम कर रही, सिर्फ यही मुद्दे रहेंगे? मैं लौट रहा हूं सर।
देखिए, इस मुद्दे से भाजपा को फायदा हुई है। आज दो सीट से देश की सबसे बड़े पार्टी बनी है, तो इसी मुद्दे से लेकर बनी है।
हम्म जी।
तो इस मुद्दे पर उसको काम करने का, उसको उठाने का और ये सब तरीके हैं।
जी जी
तो इस तरीके से छत्तीसगढ़ में हालांकि जिन जिन राज्यों में मुसलमान ज्यादा होते हैं या ईसाई ज्यादा है, उन राज्यों में ज्यादा प्रभावकारी होते हैं।
ठीक है। जी
यहाँ धर्मांतरण के मुद्दे, क्योंकि धार्मिक इलाका भी है छत्तीसगढ़, धर्मभीरु लोग यहाँ रहते हैं।
जी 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 जी।
अभी कथा पुराण छत्तीसगढ़ में बहुत तेजी से होने लगा है। तो धर्मभीरु इलाके में इन लोगों को कैसे अपने साथ जोड़ा जाए, एक तरीका भाजपा का ये भी हो सकता है। तो अलग अलग रणनीतियां चुनाव में सब चीज कराती है चुनाव, तो चुनाव का एक रणनीति का हिस्सा है।
चलिए मैं सर जी जी जी
इसके अलावा लोगों की जो समस्याएं हैं उस दिशा में अगर पार्टियां जाएं, उस पर अगर बेहतर जमीनी स्तर पर काम करें तो ज्यादा अच्छा होगा।
सर हाँ जी तो जरूरी, बिल्कुल आपने सही बात की। धनंजय जी जल्दी तीस सेकंड में आप अपनी बात कीजिए। धनंजय जी समय नहीं मेरे पास। धनंजय जी
देखिए, मैं पहले कहा ना कि भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस का चरित्र है धर्म से धर्म को लड़ाकर, जात से
हम्म।
अरे कांग्रेस का चरित्र बताइए साहब, आपके 2018 में सरकारी जगह पर, सरकारी स्थान पर बलात् कब्जा करके सनातनी मंदिर और विश्वासी मंदिर के नाम पर जो चर्च सरकारी संरक्षण में चल रहा है छत्तीसगढ़ में, उस पर जवाब दीजिए कि धर्मांतरण पर छद्म गांधियों के संरक्षण में चलने वाले मिशनरियों को क्या भूपेश बघेल सरकार संरक्षण दे रही है?
जात को लड़ाकर, दंगा कराकर राजनीति करना। मैंने कहा ना, मैंने दावा किया, चैलेंज किया कि रमन सरकार में इस प्रदेश में कितने चर्च बने, कितने गांव में 90% से अधिक आबादी ने धर्मांतरण किया, इनसे सूची में जारी कर दूंगा। और मुझे इसकी आवश्यकता भी नहीं है, क्योंकि दिलीप सिंह जूदेव जी जिन्होंने अपने मूछों को दाव में लगाया था, उसके मूछ का भी सम्मान भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस ने नहीं रख पाया।
इस पर जवाब दीजिए आप धनंजय जी।
उसके सरकार के दौरान चर्च बनने का काम हुआ है।
धनंजय जी जवाब दीजिए कि सरकारी
धर्म सिद्धांत तो दिलीप
चलिए सर, ये मुद्दा ऐसा है
जगह पर एक चर्च कैसे
सिंह जूदेव जी
कि मुझे लगता है
चल रहा
चलाते थे ना, तो पहले
ये गर्माता
है, वो भी
अरुण साव जी को बताना
रहेगा और इस मुद्दे
2018 के बाद, वो भी
चाहिए
पर दोनों ही
मंदिर
जो उन्होंने धर्म
दल, चाहे बीजेपी की
के स्वरूप में छद्म
छोड़ा, उसके लिए
बात करें या कांग्रेस की
चर्च।
आरएसएस भाजपा कब पहले माफी
बात करें, वो अपनी अपनी
जवाब
मांगेगी?
बात कहते
दीजिए ना, क्या
और इस देश
रहेंगे।
भूपेश बघेल
में चर्च
तिवारी साहब भी
जी
संभव है।
उसी तरफ इशारा कर रहे थे, लेकिन मुद्दे बहुत है।
तथा।
आप तीनों मेहमानों का बहुत धन्यवाद, आप मेरे साथ जुड़े। लेकिन मुद्दे इससे इतर भी है, मुद्दे धर्म के अलावा भी है, मुद्दे विकास के हैं, मुद्दे काम के हैं। आपकी सरकार भी रही, वर्तमान सरकार भी है, और जब 2023 सामने होगा तो क्या सिर्फ धर्म पर बात होगी या इस सियासी रण में और भी कुछ होगा? क्योंकि बात चल रही है गढ़ बचाने की, और जशपुर गढ़ कभी बीजेपी का था, अब कांग्रेस ने वहां बढ़त ली है, पर 23 में क्या होगा नजर रहेगी, कौन इस गढ़ को भेद पाता है। मुझे दीजिए इजाजत, बने रहिए बंसल न्यूज़ पर। नमस्कार।